हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सबकार आपके पने यूट्यूब चैनल इसमाइश्टमेंट में फिछले कुछ समय से काफ़ी सारे स्टॉक्स हम अपने चैनल पर डिसकर्स कर रहे हैं काफ़ी स्टॉक्स ऐसे हैं जिन्होंने मार्केट के तेजी के साथ एक बड़ा रन दिय मार्केट को अंडर परफॉर्म कर रहा है काट की बात हो रही है जब आई प्यों आया था तो स्टॉक में बड़ा बस था उसके बाट कोविड आउट ब्रेक हुआ स्टॉक ने बड़े लोज बनाए वहां से चला भी पर पिछले डेड़ साल से यह स्टॉक मार्केट को लग करने वाले हैं और डिटेल में बारे में बात करेंगी कि यह स्टॉक चल क्यों ने रहा है और यहां पर क्या स्टाटेजी होनी चाहिए आप हमें इस्टा पे और ट्विटर पे फॉलो करना ना भूलें स्टॉक मार्केट से जूड़ी हुई अपडेट्स का रिव्यूज से पहले आया था 2020 में लगबग तीन साल इस बात को हो चुके हैं वहीं पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है स्ट्रीट का सबसे बड़ा अंडर पर्फार्मर रहा है क्या बेच कर निकल जाए अगर आईप्यों में आपने स्टॉक लिया है किसी भी लेवल पे लिया है या बाय पारे में भी डिटेल में हम बात करेंगे काफी रिसर्च में कर रहा था वैसे तो ये बात अल्मोस अभी समझ पा रहे हैं चैनल चैक के तुरू भी कि यूपी आई की ट्रांजक्शन जिस तरह से बढ़ रही है वो क्रेडिट कार्ड मार्केट का जो है मार्केट शेयर खा मार्केट कार्ड में और यूपी आई में जमीन आसमान का फरक यूपी में आप वो पैसा खर्च कर रहे हैं बेसिकली जो आपके पास है और क्रेडिट कार्ड जो है क्रेडिट है जो आपको एक महिना बाद 50 दिन बाद बिल भर्णा होता है दोनों में जबाद भद्ध वो भी मन्थान मन्थ बेसिस पे लगबक 12% के आसपास गिरी है इसके कहीं सारे रीजन हैं आगे चलेंजेस में हम डिसकस करेंगे पहले थोड़ा सा डेटा मैं आपको यहां पर विखा दूँ आप इस करडित काड का डेटा देखिए काड का शेर 19% लगबक 12 करोड के 1.4 करोड काड इन्हों ने इस्जी एफसी का 21% कभी 25% हुआ करता था इस इंडस्ट्री में जो मार्केट शेयर है वो या तो स्टेबल है या वो डिकलाइन हो रहा है दो नंबर ऑफ काड बढ़ रहे हैं बट उसके बावजूद भी SBI काड जैसे प्लेयर अपना मार्केट शेयर नहीं बढ़ा पा रहा है उसका रिजन में आपको बता देता हूं कि यहां पर रोज नहीं नहीं प्लेयर आ रहे हैं EU BANK, IDFC BANK जैसे प्लेयर भी बहुत अग्रेसिव हैं क्रेडिट कार्ड बातने में इसके अलावा तरह तरह के स्टार्ट अप जो है UNI CARD और ONE CARD तो इस तरह के स्टार्ट अप्स लगतार आ रहे हैं आर्बियल बैंक ने छोटे समय में पांच परसेंट का बड़ा मार्केट सेयर कैप्चर किया है कोटिक हो गया यह बैंक बी जो है एक्सिस बैंक यह बैंक तरह तरह के वारियंस निकाल रहे हैं यह इंडुस्ट्री जबरदस तरीक से फ्रेंगमेंड हो गई यह इवन आजके बेट में तो प一次 बांक मोट अगरसीव है और क्रेडिट कार्ड निकालने में तो यह एक बहुत बड़ा रीजन है कि जो ग्रोथ आ रही है उसका बैनेफिट किसी एक सेटल्ड प्लियर को नहीं मिल रहा है यह बात हमने पीछे मुचल फंड इंडिस्ट्री के बारे में भी आप से की थी कि यह भी सेक्टर लगे पार फ से देख लीजिए डिटूल में चलो अगली वीडियो में उस बारे में बात करेंगे तो पहला रीजन तो यह एक तो मार्केट शेर नहीं बढ़ रहा है और स्पेंडिंग्स घट रही है अब बात आती है यूपी आई से इसका क्या कंपर रिजन है चलो इस बारे में बात कर अब लगरा होगा आपको की यूपी आई से इसका क्या कंपरेशन है फ्रेंट्स काफी एचनाई परसन है जो क्रेडिट पर काम नहीं करते हैं पर क्रेडिट कार्ड एजी तू कर रही है तो स्वाइप करा लेते हैं बाद में कंसलिएट बिल भर देते अब यूपी आई से यूपी आई से नीचे कि वहाँ बंदर डार्क ट्यूपी आई से पेमेंट कर लेते हैं बहुत लोगों से अप मिले होंगे जो उतना ही करेडिट कार्ड यूज करते हैं जितना उनके अकांट में पैसा है चलो पैसा पड़ा है बाद में बिल आएगा भर देंगे तो वह ल करता है क्योंकि वहां मर्चंट डिसकाउंट डिया नहीं लगता है क्रेडिट कार्ड पे अभी भी MDR वर्ल्ड में हाइस्त है तो दो तरफ हमार पड़ रही है इनको एक तो अर्भी लगतार MDR पे कैपिंग लगाने की बाते कर रहा है और दूसरी तरफ यह की मर्चंट भी जो है UPI से ना उसको कोई कोस्टिंग आती है यह दोनों के लिए यूजर के लिए और मर्चंट के लिए भी फ्यूफ कोस्ट है तो इसकी वज़े से इसकी पॉपुलियरिटी लगतार बढ़ रहा है और मर्चंट भी क्रेडिट कार्ड को लगतार डिसकरेज कर रहा है क्रेडिट कार्ड के तो वह जो है वहां पर ट्रांजेक्शन कम हुई है UPI के मुकाबले तो कंपारिजन तो है दोनों ही पेमेंट करने के तरीके हैं और क्रेडिट कार्ड का बहुत बड़ा चाम जो था वह इमाई का था उसको भी लगा था जो बाइनाव पेलिटल डाइप कंपनी जे वहां मार्केट शेयर खा रही है बजाज फिनाइस लगा था चुटे चुटे लोन दे रहा है कंजूमर लोन में डजन साफ कंपनी मार्केट में आ गई है जो चुटे चुटे अमाउंट पांदेस हजार को यह माई पर फिनाइस करती है तो क्रेडिट कार्ड से इमाई लेने वालों की संख्या लगातार घट रही है वह ऑनलाइन शॉपिंग में तो अभी भी जो है क्रेडिट कार्ड से एमाई बनवाने वालों की संख्या इंटाक्ट है पर पीवेश मशीन पे और यह छुटे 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 जो ऑफलाइन मार्केट है बहुत सबसे बड़ा चालेंज है कि मार्केट बहुत कॉंपिटिव हो गई है इसलफ क्रेडिट कार्ड कंपनी में जबरदस कॉंपिटीशन है नई जमाने के स्टार्ट अप टाइप की कंपनी इनको कॉंपीट कर रही है यूपी आई तो इसका कॉंपिटेटर है यूपी अपनी पेस से बढ़ेगा क्रेडिट कार्ड इंडस्ट्री अपनी पेस से बढ़ेगी ऐसा नहीं कि इसको खा जाएगा बट वो जो बड़त है उसका मैनेफिट किसी एक प्लेयर को मिलना बहुत मुश्किल है तनी कॉंपिटिटिव इंडस्ट्री में यह सबसे बड़ा चैलेंज ह कि अगर यह तो बढ़ा गेम चेंजर कर लिए हो सकता है श्क्राइग को जवर दस तरीके से बूस्ट कर सकता है कि आप प्लास्टिक मुनी भी करें डाक्त फोन से प्रविंट कर देतें बहुत लोग तो यह स्चुका है प्लेक यह फोन लेके जाते हैं मार्किट में कुछ उ तो अगर क्रेड़िट कार्ड लिंक हो गया और वह इस आ गई तो वह तो अवियसली बहुत बड़ा गेम चेंजर हो सकते हैं कि वहां क्रेड़िट कार्ड से पेमेंट कर दो बाद में बिल पे कर देंगे तो वह एक बड़ी ओपरचुनिटी यूपी अगर क्रेड़िट कार्ड लिंक यूपी आई पॉपलर कल को पॉपलियरटी गेंड करता है तो मुझे लगता है कि वह एक बड़ी ओपरचुनिटी कर्ड़िट कार्ड इंडस्ट्री में बन रही है 767 रुपीज का प्राइज है 46,000 करोट की मार्केट कैपिटल ऐसी के आसपास IPO आयता पिछले 2-3 कोटर से रिजल्ट बहुत अच्छे आए करल्स के रिजल्ट आने वाले है रिजल्ट सम्ट जो है रिवी एक बार पोस्ट करेंगे इंस्टार उस पे मेरा मानना है फ्रेंट से स्टॉक के डिरेटिंग जरूर हुई है पर वालोशन बहुत सस्ते है दो ये इंडस्ट्री की जो ग्रोध है वो प्रामिसिंग नहीं लग रही है मैं दो बात इसको लेके बोलूँगा पहली बात यह अगर आपने आइपियो के प्राइस से होल्ड किया है अब तक नहीं बेचा है तो इन रेट पे तो बिल्कुल मत बेचो यहां से तो अच्छी exit point आपको यहां मिलने चाहिए दूसरी बात बिल्कुल 1100 पे जब कभी यह गया तो आप से खरीद के बैटे हैं तो आप staggered way में जो है थोड़ी averaging कर सकते हैं या थोड़ा रुक जाएं आपको exit point मिलेगा दो मेरा conviction नहीं आ रहा है कि मैं बोलो 15 साल रखें और भोल जाएं बट मेरा मानना है कि यहां से एक अच्छा exit point आपको जरूर मिलेगा तो अब तक नहीं बेचा है तो अभी तो ना बेचा है अगले एक साल के लिए hold करें देखने किस तरह से transformation इस industry में होता है बस पर हाँ इस industry में अब जो विजिवल ग्रोथ है या मैं कहूं कि यह जैसे बहुत ज़्यदा प्रामिसिंग सेक्टर लग रहा था कि बहुत अंडर पैनिटरेट सेक्टर है इंडिया में ग्लोबल की इस तरह का नेटवर्क था जिस तरह की जो है ब्राइंड वैल्यू थी उसके बाद भी सेक्टर में ग्रोथ अब उस तरह की प्रामिसिंग नहीं लग रहा है काफी सारे थ्रेश्ट और चैलेंजिस हैं बट फिर भी मुझे लगता है कि अगर आप एगले एक साल होल्ड करते हैं तो यहां से एक बटर exit point मिल सकता है बट long term portfolio stock से आज की देट में SBI card मेरे portfolio से तो बहार है और मैं इसको long term के लिए consider खुद के लिए नहीं करता हूं पर मुझे लगता है कि यहां से एक अच्छा exit point SBI card में आपको मिलना चाहिए फ्रेंट्स फदर कोई query हो तो आप मुझे कमें सेक्षन में बताईए वीडियो पसंद आईए तो लाइक कीजिए आपके अपने चैनल is my investment को subscribe करना ना भूले थेंक यू